नमस्कार दोसों आप शबी का बहुत बहुत श्वागते दोसों आज के इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं धनू राशी के बारे में तो दोसों अगर आपकी भी राशी धनू है तो दोसों आज के इस वीडियो को बिलकुल भी मिशना करें और शुरूश लेकर अंत तक ज कि आजानि आपके जूनकाल में, हुआ खुशियां आपको मिलेंगे जिने आपने कभी शपने में भी नहीं शोचे होंगे। शाति उनके नाम भी बताने वाले हैं, हमें एक एशी इस्तरी, एशी महिला, एशी नारी या फिर यूग हैं तो एशी औरत के बारे में बात करने वाले हैं, जो कि दोस्तों आपकी राशी के लिए कलियों की सबसे अच्छा जिवन शाती है, जो कि आप शे खूब प्यार करती हैं, शच्चे दिल से आप शे प्यार करती हैं, जो दोस्तों, और इस तरीका शात होने शी, आप शिवी का घर बिल्कुल श्वर्ग बन जाएगा, जो दोस्तों आप शिवी को बता दे कि यह मेला आपको नीचे नहीं, बलकि लोट चायों तक ले कर जाएगा, दोस्तों आज के इस वीडियो को, आप बिल्कुल ही मिश ना करें, और दोस्तों शुरूच लेकर अंद तक जरू देखेगा, तब दोस्तों आप वीडियो को अच्छी तरीके से शमझ पाएंगे, कि आखिरे कौन शाहिस्तरी आपकी जुनकाल करिए, शब से अच्छा जुबन शाती पेजेगे, वाद दोस्तों इनका शुरूच यृदियो आपको मिल जाएंगे, तो दोस्तों इनका हात आपको बिल्कुल भी नहीं चोड़ना चाहिए, दोस्तों या कुछ एसे लोग हैं, जिनका अगर आपका शुरूर्ग बन जाएगे, जिवन में चर्यारी परिशाणिय कश्च शब को श्रमाप्त हो जाएंगे और पिछले कापिश में से चिन चीजों को लेकर आप परिशान होते हैं दोस्तों अगर आपका पार्टनर अगर आपका जीवन शाती इस राश्री का है तो दोस्तों यकीन मानिए कि आप सबसे ज्यादा भागिशाली इंसान है क्यों दोस्तों या लोग आपको जुनकाल में सच्चा प्यार करने के शाथ साथ आपके उपर सच्चा विश्वास भी करते हैं इसलिए दोस्तों आज का यह वीडियो आप शुबी के लिए बहुत ही ज्यादा महत्पुन बहुत ही ज्यादा खाश और बहुत ही ज्यादा जरूरी रहने वाली है इसलिए दोस्तों आप इस वीडियो को बिल्कुल ही मिश्णा करें और इन्हें शुरूश लेकर अंतर तक जरूर देखेगा तभी दोस्तों आप यह बात को समझ पाएंगे कि आखिर वहा कौन शाहितरी है कौन शाहनारी है जो कि आपके लिए शब्शे बेश् शनीत देव का अशिरवाद आप शिवी को प्राप्त होगा आपके घर परिवारवालों का निरंतर शयोग बना रहेगा तो चली दोस्तों अब आगे बात करते हैं दोस्तों हमाप शिवी को यह बात पताना चाहेंगे कि आपके शात एशा अकसर देखा जा रहा है कि यदि आपका सब कुछ लुट भी जाए चला भी जाए तब दोस्तों आप अपना शाहस को नहीं चोगते हैं और आप उस kाम को यानी जो काम आपने ठान लिया है उसे दोसों पूरा करकर ही छोड़ते हैं पूरा करके ही दम लेते हैं अगर किसी से सच्चा प्यार की बात करें तो दोसों अगर आप में जुनकाल में किसी से सच्चे प्यार करने में लग जाते हैं तो दोसों आप लोग इस तरह उसके प्यार में योग कि हैं उसके दिल से इ बहुत ही ज़्यादा भावकिश्म के आप व्यक्ति होते हैं और चोटी चोटी बातों को आपने दिल पर भी लगा लेते हैं दोस्वों कुछ बातें तो एशी भी होती है कि आप चाहकर भी भुला नहीं पाते तो आपके अंदर यह क्वैल्टी देखी गई है कि आप लोग को कि दोस्वों आपको बूरा तब बहुत ज्यादा लग जाता है जब कोई दूसरा व्यक्ति जिसको आपने अपना शमज कर उसके लिए शब कुछ किया है दिन रात उसके लिए एक कर दिया है और दोस्वों अंत में वही इंशान आपकी रिश्पेक्ट ना करें आपकी खिल देते हैं यानि कि दोस्वों जब उनका मतलब आप शी निकल जाता है जब उनका काम हो जाता है तब दोस्वों आप शी किनारा कर लेते हैं दोस्वों आप शी भी को बताना चाहेंगे कि किसी से प्यार करना और किसी से प्यार बाटना वो तो आपकी राशी वालों से शिख करना बंद कर दिए आपकी हर चीजों को इग्णोर करने लग जाए दोस्तों आपकी प्यार बिरी जिंद्गी जो है और उठने और मनाने में भी अभी तक चल रही है दोस्तों आपके शाथ अक्षा रिशा देखा गया है कि आप एक प्रोलम शी बाहर निकलते हैं तो यह दोस आप हमें कमेंड करके बताईएगा क्या मैं यह शब गलत बो रहा हूं आपके शाथ शब कुछ नहीं हो रहा है अपनी राय हमें कमेंड करके कमेंड के दोरा जरू बताईएगा और दोस्तों आप लोगों को तो एशे में खुशियों की कमी नहीं होती कि दोस्तों आपका ज विल्ग ये चालने में जिन लोगों शे आप आँश्श लगाई बेड़ते हैं वही लोग Jeśli आप किनारा कर जाते हैं और ऐशे एक बर और नहीं बल्कि दोस्तों बार बार वार ही होता है मानों कि दोस्तों आप लोग प्यार के लिए बने ही ना हो लेकिन दोस्तों एशा ख्याल अपने दिमाक्षी निकाल देजी आपको मैं बता दूं कि दोस्तों हमेशा एक जिद्धी व्यक्ती ही इतिहास रच्ता है और आपकी राशी वाले तो जिद्धी भरे होते हैं जिद्धी में आपके पास जितनी भी परिशन आए दुख आए टेंशन आए हर मुश्किल का शामना आपने हशकर किया है हिम्मत कभी आपने नहीं हारा किशी भी चीज को पाने के लिए आप उम्मिद नहीं जिद रखते हैं यही आदत आपको दूसरों से अलग बनाता है दो दोस्व आप शबी को बता दें कि दुश्मनों की चोड़ तो आप खुशी खुशी शह लेते हैं लेकिन दोस्व आपका दिल तब बहुत ज़्यादा टूट जाता है जब कोई आपका अपना ही आपको चोड़ पहुंचाता है दोस्व खैर जो हो चुका अब तो वह हो दोस्व में आपको बहुत कुछ जरूरी चीजे का ध्यान रखना है ज्यादोसों उसमें शब से जरूरी और पहली चीज आती है कि दोस्व आप लोगों को किशी के वी उपर अब बहुत जल्दी भरुशा नहीं करना है ज्यादोसों हम आप शिबी को बता दें कि आप शादी हो चुकी है या फिर दोस्व आपकी शादी किशी के शाथ होने वाली है तो दोस्व आपको कौशा व्यक्ति है कौशी लोग है कौशी औरत है कौशी नारी है कौशी महिला है या फिर वह कौशी नाम वाली लोग है जिनसे आपको जुड़ना जिनसे आपका रिस्ता बनना आपके लिए बहुत ही अच्छा रहेगा यहां पर दोस्तों हम शिप विवा की बात नहीं कर रहे हैं आप पने अच्छे मित्र करीबी मित्र भी शे बना शक्ते हैं जिया दोस्तों शब से पहली चीज है जिसकी आपको जनकारी लेना चाहिए कि आपकी राशी वालों को इस तरी की शुंदर्ता को देखकर बिवा कर निरले नहीं लेना चाहिए जिया दोस्तों दोस्तों आपको यह बात शुमजनी होगी कि इस तरी की शुंदर्ता को लेकर जो भी बिवा होता है वो बहुती बड़ी भूल होती है जिया दोस्तों यह आपके लिए निश्ची द दोसुन इसके विवित को अपने जिवित ज़े बातों का ध्यान और फुस्ति हैं शुवाह करने के लिए दोस्ते को आपको बता दे जो और जबस्तित से किया गया अगामी बिवाह भुष में काफी शिकायति उत्पन कर शकता है यह बात आप भी जानती होंगे कि दोस्तों बैवाई के जीवन में यह निरले आपके लिए बड़ा शमश्या खड़ी कर शकती है इसलिए दोस्तों अगर कोई इस इस तरी के शाथ आपका जगड़ा भी हो जाए तो भी दोस्तों उन्हें आपको नहीं चोड़ना चाहिए क्यों दोस्तों आपको प्यार करने के वज़ेशी एसे इस्त्रियों को आपके और आपके परिवार की खुश्यों की भी परवाह होती है इसलिए दोस्तों एशी इस गुशार इसतरी शिव्यवा करने जा रहे हैं तो दोसों सबसे पहले यह देखना चाहिए कि वह इसतरी धर में आश्चा रखती है यह फिर नहीं दोसों आपको इसी इसतरीयों पर विश्वास करना चाहिए जो कि आप में अपने पिताओं को देखे और आप उसे उसके पिता की तरह आप शमान करें उनका ख्याल रखें और दोस्तों इस तरियां भुष में आपको कभी भी धोखा भी नहीं देंगे दोस्तों सब्से जरुरी बात आपको यहां पर शमय ना चाहिए कि दोस्तों चाहे कोई कितना भी शुंदर क्यों ना हो लेकिन हमेशा इसे ही आप करे जिसके लिए आपका शव्भाव सबसे ज़्यादा महत रखता है क्यों दोस्तों उमरबित जाने पर शुंदरता तो कम हो जाएएंटी और फिर शुंदरता पर मिठने वाली इस्तरी आपको से कटने लग जाएंगी उनका मूः भंग हो जाएगा लेकिन दोस्तों जिस इस מת प्रेम करने चाहिए जो कि किशी के शाथ प्रेम शमन में पहले शेही ना जुड़ा हो क्यों अगर आप दवाव डाल कर या फिर जोड़ जबस्ति करके उनके शाथ बिवा कर लेंगे तो दोस्व यह इस इस्तिरी का मन अपने प्रेमी के ही और रहेगा और दोस्व पूरे मन अपने पती के शाथ नहीं जुड़ पाएगी इसलिए दोस्व इस इस्तिरी शी बिवा करने शी पहले उनकी मर्जी आपको ज़रूर जान लेनी चाहिए और दोस्व यहां पर आपको एक और बात चमेनी चाहिए कि जिस इस्तिरी को किशी प्रोश प्रेम हो और वह उसकी प श्रणों चाहिए तो इस इस्तिरी का प्रेम उशे शुल्ह करने पर मजबुत कर देगा दोस्व इस्तिरी हमेशा घर मेखुश्याली लाती है जिन्दगी में खुश्याली लाती है ऐसे इस तरी शी बिवा करना उतम रहता है दोसे अगर हम ये आपको बात करें वह कौनmetro स् जिन्दगी को बदल शक्ति है जो कि आपके लिए शब से ज्यादा लग्की शब से ज्यादा भागी शाली शाबिद होती है तो दोस्तों उश इस्ति के नाम का पहला अच्छर कुछ इस परकार है पी ऐल एम एन एश जी आर और शायद दोस्तों उश पुरुष का जो नाम है इस तरीयों के लिए शब शे बेश्य है शब से लक्की नाम है C R G S A M P I H तो दोस्तों उम्मीद करते हैं कि आज का यह वीडियो आप शुपी को पहुचान आया है तोस्तों आप शुपी सो इन्योंदं है कि यह दोस्तों वीडियो को ज़रूर लाइक करे और चैनल को जरू अधिक जनकरिया हम आप तक सबसे पहले पहुचा सकें धन्यवाद